Hello students, welcome to Surbhi Nursing Tutorial. आज हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि आप लोग जो आईएनसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोगों को कौन-कौन सी बुक परचेज़ करनी चाहिए, कौन सी बुक आप लोगों के लिए बेस्ट है एग्ज़ाम में पढ़ने के लिए। Bsc Nursing 3rd year की जितनी भी बुक्स हैं वो आज हम सारी बुक्स के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड बटन पर क्लिक कर लीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको हमारे चैनल पर सभी सब्जेक्ट के previous year question paper मिल जाएंगे और, और आपको मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग और ऑब्स्टेट्रिकल मिडवाइफरी नर्सिंग के जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं उनके नोट्स भी हमारे चैनल पर मिल जाएंगे। और यदि आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे कौन-कौन सी बुक्स आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए आपका जो टॉ-, आपका जो सब्जेक्ट रहता है मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग। तो मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग के लिए जो इम्पोर्टेंट बुक है वो है लेविस। लेविस की जो बुक है ये वाली बुक आप लोग परचेज़ कर सकते हैं। इस बुक में जो है आपको मेडिकल सर्जिकल की जितने भी नर्सिंग सेकंड मतलब जो आपको थर्ड ईयर में है तो इनके टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे। इनकी लैंग्वेज भी अच्छी है, आप इसमें, आप इसे भी प्रेफर कर सकते हैं। या फिर इसके बाद आप जो BRUNNER AND SUDDHARTH है वाली जो बुक है आप इसे भी प्रेफर कर सकते हैं। इसका ये वाली जो बुक है ये भी वॉल्यूम 1 और वॉल्यूम 2 में आती है। इसमें भी आपको जो है मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग फर्स्ट, फर्स्ट जो थे उसके पोर्शन के टॉपिक भी आपको इसमें मिल जाएंगे। और इसके वॉल्यूम सेकंड में जो है मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग सेकंड का जो पोर्शन है वो भी आपको इस बुक में मिल जाएगा। तो यदि आप Bsc Nursing 3rd year के स्टूडेंट हैं तो आप इन दोनों में से या तो आप लेविस परचेज़ कर लीजिएगा और या फिर BRUNNER AND SUDDHARTH purchase कर लीजिएगा। ये दोनों ही बेस्ट बुक हैं, इन दोनों में ही आपको जो है अच्छे से आपको एक एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। ये वाली बुक आप परचेज़ कर सकते हो। फिर उसके बाद जो नेक्स्ट है इम्पॉर्टेंट बुक साइकाइट्रिक के लिए, यदि आप मेंटल हेल्थ नर्सिंग के लिए बुक चाहते हैं परचेज़ करना तो आप जो इसके लिए बेस्ट बुक रहे, इसके लिए जो बेस्ट बुक रहने वाली है आप लोगों के लिए वो R.SREEVANI आप परचेज़ कर सकते हैं। R.SREEVANI जो है वो मेंटल हेल्थ नर्सिंग के लिए बेस्ट बुक है। आपको इसमें सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी आपका आईएनसी का सिलेबस है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको इसमें पूरा स्टडी मटेरियल आपको मिल जाएगा। आपको अलग से कुछ भी उठा के पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यदि आप थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं तो फिर आप R.SREEVANI परचेज़ कर लीजिएगा मेंटल हेल्थ नर्सिंग के लिए।
बाद आप देख लीजिए पीडियाट्रिक नर्सिंग के लिए कौन सी बुक आप लोगों के लिए बेस्ट है। तो यदि आप जो चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग आपका सब्जेक्ट है तो इसमें यदि आपको डिसीज़ पोर्शन देखना है तो डिसीज़ पोर्शन के लिए जो है आप पारुल दत्ता जो है ये परचेज़ कर सकते हो। डिसीज़ पोर्शन के लिए पारुल दत्ता बेस्ट है, लेकिन जो भी प्रोसीजर रहती हैं चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग की उसके लिए आप जो पीवी की बुक है वो ज़्यादा बेस्ट रहती है। पीवी की यदि आप जो पीवी की बुक आती है चाइल्ड हेल्थ नर्सिंग की, यदि आप ये परचेज़ करेंगे तो इसमें आपको प्रोसीजर अच्छे से मिल जाएंगी। डिसीज़ भी इसमें दी गई हैं चाइल्ड, इसमें पीवी की बुक में भी डिसीज़ पोर्शन भी आपको मिल जाएगा, बट प्रोसीजर जो है वो बहुत अच्छे से दी है। यदि आप पारुल दत्ता परचेज़ करेंगे तो उसमें प्रोसीजर इतने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं की हुई है। और वैसे आप इन दोनों में से कोई सी भी बुक प्रेफर कर सकते हैं, दोनों में ही आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग पोर्शन मिल जाएगा। तो आप पारुल दत्ता परचेज़ कर लीजिए या फिर पीवी की बुक भी आप परचेज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद जो है अभी जो न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग, आईएनसी के न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जो है Nursing Research, पहले इसका एग्ज़ाम फोर्थ ईयर में कंडक्ट कराया जाता था, बट अभी कुछ रूल्स चेंज हो गए हैं, अभी पता नहीं सभी यूनिवर्सिटी में हुए हैं या नहीं। एमपी में तो रूल चेंज हो चुका है, जो Nursing Research का पेपर है ये थर्ड ईयर में कंडक्ट कराया जाता है और फोर्थ ईयर में आप लोगों को थीसिस जमा करनी रहती है। तो यदि आप Nursing Research के लिए बुक ढूंढ रहे हैं तो आप जो सुरेश के शर्मा जो बुक है आप ये प्रेफर कर सकते हैं Nursing Research के लिए। इस बुक में आपको जो है पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पूरा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, आपको कोई और बुक नहीं खरीदनी पड़ेगी। आपको इसमें पूरा जो भी सिलेबस है आईएनसी का उसके अकॉर्डिंग आपको पूरा सब कुछ सिस्टमेटिक मिल जाएगा। तो आप Nursing Research के लिए जो है सु-, सुरेश के शर्मा जो है आप ये परचेज़ कर लीजिएगा। आज हम लोगों ने Bsc Nursing 3rd year के लिए कौन-कौन सी बुक्स इंपॉर्टेंट हैं वो डिस्कस किया है। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने हमारा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। Thank you.